Hello friends, good morning all of you. मैं हूं मोहम्मद असलम रजा और आज आप लोगों के लिए बिल्कुल नए टॉपिक के ऊपर बात करने वाला हूं। जी हां, जैसा कि आज आपको मालूम है कि आज है 23 जनवरी सन 2022 और ये 23 जनवरी का संबंध आपको मालूम है कि भारतीय इतिहास में स्वर्ण अक्षरों से दर्ज किया गया है। क्यों? क्योंकि सन अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी को उड़ीसा राज्य के कटक में एक बंगाली परिवार में एक बालक का जन्म होता है और नाम रखा जाता है सुभाष चंद्र बोस। जी हाँ, आज की इस 23 जनवरी का संबंध नेताजी सुभाष चंद्र बोस से संबंधित है, जिसे आज हम हिंदुस्तानी पराक्रम दिवस के रूप में मनाते हैं। आज नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी के जीवन परिचय के बारे में न बात करके आज हम उनके पराक्रम के बारे में जानेंगे। नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने स्कूली पढ़ाई कटक से पूरी करने के बाद कोलकाता के प्रेसिडेंसी कॉलेज से फिलॉसफी में बीए की डिग्री प्राप्त की। आप सिविल सर्विसेज में जाना चाहते थे, लेकिन उस वक्त भारतीयों के लिए सिविल सर्विसेज में जाना बहुत मुश्किल होता था, क्योंकि सिविल सर्विसेज की तैयारी के लिए ना तो यहाँ पे उपयुक्त संस्थान थे और ना ही आसानी से भारतीयों को सिविल सर्विसेज की परीक्षा में बैठने की इजाज़त ही मिलती थी। इसीलिए नेताजी सुभाष चंद्र बोस के माता-पिता ने आपको सिविल सर्विसेज की तैयारी के लिए इंग्लैंड भेज दिया। इंग्लैंड जाकर के नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने सिविल सर्विसेज की तैयारी की और इंग्लैंड में होने वाली सिविल सर्विसेज की परीक्षा में चौथा स्थान प्राप्त किया। और सबसे रोचक बात यह थी कि सिविल सर्विसेज की परीक्षा में आपको अंग्रेजी विषय में प्रथम स्थान प्राप्त हुआ था। वहीं पे नेताजी सुभाष चंद्र बोल, बोस सिविल सर्विस ज्वाइन करके सर्विस करने लग गए। बात 13 अप्रैल सन 1919 ईस्वी की है, जब भारत में जलियांवाला बाग का बहुत बड़ा नरसंहार हुआ। कहा जाता है जिसका नेताजी सुभाष चंद्र बोस के जीवन पर गहरा प्रभाव पड़ा। नेताजी सुभाष चंद्र बोस स्वामी विवेकानंद जी को अपना गुरु मानते थे और इसी से प्रभावित होकर नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने सन 1921 ईस्वी में ईस्वी में सिविल सर्विस को ठोकर मारकर भारत लौट आए। सन उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी की बात है जब दूसरा विश्व युद्ध चल रहा था। नेताजी ने दूसरे विश्व युद्ध की तरफ अपना रुख किया। वे पूरी दुनिया से मदद लेना चाहते थे ताकि अंग्रेजों के ऊपर दबाव बढ़े और वे देश को छोड़कर चले जाएं।
जिसके सकारात्मक परिणाम भी देखने को मिले। इसके बाद ब्रिटिश सरकार ने उन्हें जेल में कैद कर दिया। नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने जेल में दो सप्ताह तक ना तो कुछ खाया और ना ही पिया, जिससे कि उनकी हालत बिगड़नी शुरू हो गई। अंग्रेज हुकूमत को डर था कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस यदि जेल में मर गए तो उनके लिए बहुत बड़ी समस्या खड़ी हो जाएगी, क्योंकि देश के युवाओं में नेताजी सुभाष चंद्र बोस को लेकर बहुत उत्साह था और युवा जगह-जगह नेताजी सुभाष चंद्र बोस को रिहाई के लिए प्रदर्शन भी कर रहे थे। इसीलिए अंग्रेज हुकूमत ने नेताजी सुभाष चंद्र बोस को जेल से उनके कोलकाता स्थित आवास में शिफ्ट करके नज़रबंद कर दिया, जहां से नेताजी ने अपने भतीजे शिशिर के साथ भेष बदलकर घर से निकल लिए और सबसे पहले बिहार पहुंचे। बिहार से पाकिस्तान के पेशावर होते हुए आप काबुल पहुंच गए। काबुल से सोवियत रूस होते हुए आप जर्मनी पहुंचे और जहां आपने हिटलर से मुलाकात की। सन 1943 ईस्वी में नेताजी जर्मनी छोड़कर जापान चले गए, जहां वे मोहन सिंह से मिले, जो उस समय आज़ाद हिंद फौज के प्रमुख थे। नेताजी ने मोहन सिंह व रास बिहारी बोस के साथ मिलकर आज़ाद हिंद फौज का पुनर्गठन किया। सन 1944 ईस्वी में नेताजी ने अपनी आज़ाद हिंद फौज को नारा दिया, तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। 21 अक्टूबर सन 1943 ईस्वी को नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने Ajad Hind Sarkar की स्थापना की। Ajad Hind Sarkar भारत की पहली अस्थायी सरकार थी। इस सरकार को विश्व के नौ राष्ट्रों ने अपनी मान्यता भी प्रदान कर रखी थी। 1943 ईस्वी में आयोजित ग्रेटर ईस्ट एशिया को प्रोस्पेरेट स्फेयर में भारत सरकार के प्रधान हेड ऑफ स्टेट के रूप में नेताजी ने हिस्सेदारी की और व्याख्यान भी दिया। और इस सम्मेलन में हिस्सा लेने वाले राष्ट्रों के मध्य नेताजी सुभाष चंद्र बोस के साथ कई करार भी हुए। नेताजी सुभाष चंद्र बोस को विश्व की जो महाशक्तियां भारत का राष्ट्राध्यक्ष स्वीकार करती थीं वह नौ थीं और उनमें Japan, Germany, Italy, independent state of Croatia, Nanjing की वांग जिंगवेई की सरकार, Nanking China, Thailand, Burma, Manchukuo और जापान नियंत्रित फिलीपींस था। रूस के साइबेरिया में Ajad Hind Sarkar का दूतावास भी बनाया गया। जब नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर के कैथी सिनेमा हॉल में Ajad Hind Sarkar की घोषणा की, जिसे अर्जी हुकूमत आज़ाद हिंद अर्थात स्वाधीन भारत की अंतरिम सरकार नाम दिया गया। नेताजी अंतरिम सरकार के राष्ट्राध्यक्ष अर्थात प्रधानमंत्री, युद्ध एवं विदेश मामलों के मंत्री तथा सेना के सर्वोच्च सेनापति के रूप में चुने गए। मंत्रिमंडल के अन्य सदस्य इस प्रकार थे। डॉक्टर लक्ष्मी विश्वनाथन महिला संगठन विभाग की मंत्री थी, तो वहीं एस ए अय्यर सूचना और प्रसारण विभाग के मंत्री बनाए गए। एस सी चटर्जी वित्त मंत्री, अजीज अहमद को रक्षा मंत्री बनाया गया था। N S Bhagat chief of general staff थे। जे के भोसले कैबिनेट सदस्य, Gulzara Singh, S A Kiyani, A D Lokanathan, Ehsan Qadir और शाहनवाज खान, इन सबको कैबिनेट सदस्य बनाया गया था, जो आज कैबिनेट मंत्री का ओहदा रखता है। सी एल ढिल्लो प्रधानमंत्री के प्रमुख सचिव बनाए गए थे। वहीं रास बिहारी बोस सर्वोच्च सलाहकार थे। उसी के साथ में मेसर्स करीम गांधी को भी सलाहकार नियुक्त किया गया था। Ajad Hind Sarkar में राष्ट्रीय पहचान के चिन्हों में जो भाषा चुनी गई वह हिंदुस्तानी थी, जो हिंदी और उर्दू का मिला-जुला रूप थी। मुद्रा रुपया थी और Ajad Hind Sarkar की अपनी जो मुद्रा थी उसका खुद का अपना बैंक भी था, जिससे 10 रुपया, 100 रुपया, 1000 रुपया, 10,000 रुपया और यहाँ तक कि 1 लाख रुपया तक के नोट छापे जाते थे, जिन पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस के चित्र बने होते थे। Ajad Hind Sarkar की अपनी डाक विभाग भी थी। राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे पर दहाड़ते हुए बाघ का चित्र बना था और Ajad Hind Sarkar ने जो राष्ट्रगीत चुना था वह कवि हुसैन द्वारा रचित था, जिसके बोल थे, सुख चैन की बरखा बरसे भारत भाग है जागा। Ajad Hind Sarkar का अपना बैंक, करेंसी, संविधान, डाक टिकट, रेडियो स्टेशन, फौज और प्रशिक्षण संस्थान भी थे। Ajad Hind Sarkar के गठन के बाद जापान ने अंडमान और निकोबार द्वीप Ajad Hind Sarkar को सौंप दिए। नेताजी ने इन द्वीपों का नाम बदलकर शहीद और स्वराज रखा और Ajad Hind Sarkar का मुख्यालय भी वहीं स्थापित किया।
अपने अदम्य साहस और योगदान से करोड़ों भारतीयों में आज़ादी की अलख जगाने वाले Ajad Hind Sarkar व फौज के संस्थापक नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर उन्हें सत सत नमन। आप सभी को पराक्रम दिवस की बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं। आपके साथ मैंने ये जो जानकारी शेयर की है इसे न्यूज़पेपर, किताबों और इंटरनेट से मैंने निकाला है। यदि इसमें कहीं कुछ भूल रही हो या मैंने कुछ आप तक गलत जानकारी पहुंचाई हो तो कृपया कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं, जिससे कि हम अपनी भूल को सुधार कर सकें। तब तक के लिए दीजिए।